तो हेलो दोस्तों राजस्तान PTT एक्जाम का रिजल्ट मंत्री भाटी आज PTT परिक्षा परिणाम जारी करेंगे यानि ओपिसेल वेबसेट पर अभी अभी जो है राजस्तान PTT एक्जाम का रिजल्ट जारी हो चुका है कुछी देर में आप चेक कर सकते है रिजल्ट को किस परकार से चेक करना है यहाँ पर मैं पूरा अपडेट बताऊंगा वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए चैनल अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एकुम को प्रेस कर दीजिए राजस्तान पीडिटी एक्जाम के सभी विदारतियों यहाँ पर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ रिजल्ट को किस परकार से चेक करना है तो राजस्तान पीडिटी एक्जाम की ओपिसल साइट पर जो है रिजल्ट अपडेट हो रहा है यहाँ आप आज साम तक रिजल्ट देखी नहीं पाएंगे लेकिन आपको मैं बताने वाला हूँ एक वेबसाइट जो की सटिक है सरकारी जॉब.co यहाँ पर आपको क्लिक करना है लिंक डाइरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी यहाँ पर आपको नीचे ड्रेग करते हुई जाना है यहाँ पर आप देख सकते हैं राजस्तान PTT एक्जाम के रिजल्ट के बारे में उससे पहले यहाँ से आप पर टेलिग्राम को जोईन कर सकते हैं किसी भी परकार की अपडेट देखने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं राजस्तान PTT रिजल्ट 2021 न्यू इस पर आपको सिंप्ली से क्लिक करना है देन आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है मैं आपको बताऊंगा एक न्यू एप के बारे में जो स्टुडेंट में कापी जल्दी बोकूलर होती जा रही है चाहे कोई क्यूसंस हो, डाउट हो या कोई कंसेप्ट न समझाए बोर्स हो या जही नीच पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही है तो उसका सल्यूसन है फिलो एप अपने डाउट्स को किसी भी टाउट्स का पिक्सर ले या उसे टाइप करके सब्मिट करे और फिलो एप को 16 सेकेंज में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइप को कॉल पर कनेक्ट कर देगा 10% डिसकाउंट के लिए कोड को यूज करना है EEH001 डाउनलोड की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी जल्दी डाउनलोड करें आप पर आपको डाउनलोड लिंक मिल जाएंगी रिजल्ट की जो की रिडाउनलोड करेंगा पिटीटी एक्जाम के ओपिसल साइट पर रिजल्ट आज जारी होगा यानि आपका जो result है वो अब कुछी देर में जो है लगबग जारी होने वाला है यहाँ पर मैं आप सभी को बताऊंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको जो download की जो link है वो जैसे result जारी होगा आपके activate हो जाएंगे यानि कुछी देर में आपका जो result है अपका क्या होने वाला है जारी होने वाला है तो अब बस आपको इंतजार करना है यहाँ पर इस वीडियो को like करना है चैनल पर नहीं सब्सक्राइब करके बैल एकम को प्रेश करना है